दोस्तों, एक आइडिया या एक विचार कभी-कभी ज़िंदगी और बिजनेस की दिशा और दशा दोनों को बदल के रख देता है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक बड़ा बिजनेसमैन और एक दुकानदार के सोच में कितना अंतर होता है और एक व्यापारी बिना उधार दिए भी कैसे बिजनेस को बेहतर ढंग से मैनेज कर सकता है या उसे बड़ा कर सकता है। दोस्तों, मैं मोहन थावाई M Take channne में आपका स्वागत करता हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो आइए जानते हैं कैसे। दुकान में एक नया कस्टमर आता है, उससे दुकानदार को खुशी मिलता है कि चलो एक नया कस्टमर आया। अगर वो कस्टमर संतुष्ट होता है तो दूसरी बार, फिर तीसरी बार आता है और धीरे-धीरे दुकानदार और ग्राहक में एक रिलेशनशिप बन जाता है और ऐसे 10 में से 7 ग्राहक धीरे-धीरे दुकानदार को उधार की पटरी पर लाने की कोशिश करते हैं। अगर दुकानदार के पास नए और नगद ग्राहक की संख्या कम हो तो दुकानदार भी उधार देने को विवश होने लगता है, क्योंकि उसके शॉप में नए ग्राहक कम आते हैं। लेकिन अगर दुकान में अक्सर नए ग्राहक, नगद ग्राहक और अपरिचित ग्राहकों का आना जाना लगा होता है तो इस सिचुएशन में दुकानदार उसे उधार देने के लिए विनम्रता से कुछ कारण बताकर मना कर देता है। ऐसे में उस ग्राहक को कुछ समय के लिए बुरा लगता है, लेकिन अगर उस हिसाब से कस्टमर को सामान लेने में संतुष्टि होता है तो वो ग्राहक नगद ग्राहक के रूप में बने रह सकता है। इसके ठीक विपरीत अधिकांश बड़ी-बड़ी कंपनियां हमेशा अपने बिजनेस का एड करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमेशा अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं। और दूसरी बात, बड़ी कंपनी लोगों के माइंड में अपने बिजनेस प्रोडक्ट को एड के द्वारा जिंदा रखते हैं और ग्राहक उन प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही दुकानदार को उस प्रोडक्ट को रखने के लिए एक तरह से मजबूर भी करते हैं कंपनी वाले। भले ही उस प्रोडक्ट में शॉपकीपर का मार्जिन बहुत कम हो, लेकिन शॉपकीपर उस प्रोडक्ट को रखने के लिए मजबूर हो जाता है। एक तो एड के द्वारा बड़े-बड़े कंपनी लोगों के बीच डिमांड पैदा करती है, दूसरी तरफ अधिकांश ब्रांडेड कंपनियां एडवांस में पैसा लेकर डीलर को प्रोडक्ट सप्लाई करती है और डीलर या स्टॉकिस्ट के द्वारा पूरा मार्केट में प्रोडक्ट का सप्लाई होता है। कंपनी उसी मार्जिन का 1%, 2% या 5% अपने प्रोडक्ट के एडवर्टाइजमेंट में खर्च करता है। और आमतौर पर हम छोटे बिजनेस या दुकानदार सीमित ग्राहक के साथ व्यापार करते हैं और सिर्फ सोचते हैं कि ग्राहक कैसे आए। उन उपायों पर कभी ध्यान नहीं देते जो नए-नए ग्राहक, खरीदारी करने वाले ग्राहक, अपरिचित ग्राहक को अट्रैक्ट करे। एक बड़ा बिजनेसमैन और दुकानदार के सोच में एक बहुत बड़ा फर्क होता है और वो ये कि बड़ा बिजनेसमैन एड में लगने वाले पैसा को हमेशा निवेश समझता है और दुकानदार या व्यापारी उसे खर्च समझता है।
जब भी कभी एडवर्टाइजमेंट की बात दिमाग में आता है किसी व्यापारी के, तो सबसे पहले निगेटिव विचार साथ-साथ चलाता है, अगर इससे कोई फायदा नहीं हुआ तो मेरा पैसा डूब जाएगा। और फिर सीमित दायरे में सीमित ग्राहक के बीच बिजनेस सिमट कर रह जाता है। और अधिकतर दुकानदार या छोटे व्यवसाय करने वाले व्यापारी इसी डर की वजह से कभी अपने बिजनेस का एड नहीं करते। और सीमित ग्राहक के टूटने के डर से उधार देना भी एक तरह से मजबूरी बन जाता है किसी दुकानदार का। और एक दुकानदार का जितना पैसा उधार में डूबता है साल भर में, उतने पैसे से पाँच से दस साल तक banner, poster, business sticker, visiting card के द्वारा अपने बिजनेस का वो एड कर सकता है। जितने ग्राहक उस दुकानदार के पास होता है, उससे पाँच या दस गुना ग्राहक उस एड के द्वारा वो दुकानदार पैदा कर सकता है अपने बिजनेस के लिए। यही वजह है कि एक व्यापारी अक्सर उधार के चक्कर में फंसकर अपने बिजनेस को तेजी से बड़ा नहीं कर पाता और बड़ी-बड़ी कंपनियां तेजी से गुणात्मक तरीके से अपना बिजनेस बड़ा कर लेती हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई टिप्स मिले कि ऐसा एड करने से आपका बिजनेस बढ़ता है, तो उस पॉइंट को पेन पेपर लेकर लिखें और थोड़ा सोचने में वक्त लगाएं कि वो आपके बिजनेस को किस तरह बढ़ा सकता है और लोगों को अट्रैक्ट करने में किस तरह मदद कर सकता है। और जब आपको लगे कि इस सिस्टम से आपके बिजनेस को फायदा होने वाला है, तो और इंतजार किस बात का, जितना जल्दी हो सके अपने बिजनेस में उस एड की प्रक्रिया को शामिल कर दीजिए। आपके बिजनेस में नए ग्राहक, नकदी ग्राहक और अपरिचित ग्राहक आने लग जाएगा, जिससे आपका बिजनेस बेहतर मेंटेन हो सकता है। दोस्तों, क्या आप एडवर्टाइज के द्वारा अपने बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं? अगर हाँ, तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए। मैं बहुत ही जल्द एडवर्टाइज करने के तरीकों का एक वीडियो लेकर आऊँगा और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देखिएगा, हो सकता है इससे आपके बिजनेस को फ़ायदा हो। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। गुड नाइट, शुभ रात्रि।